Hello Friends, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Olx account को अनबैन कैसे कर सकते हैं। अगर आप कभी Olx account ban हो चुका है, आप उसको अनबैन नहीं कर पा रहे हैं, तो इस वीडियो का आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपने Olx account को अनबैन कैसे कर सकते हैं। जब भी आप अपना Olx app open करते हैं तो आपको देखिए साइड में स्क्रीनशॉट दिख जाएगी, कुछ इस तरीके आपके सामने इंटरफेस आता है कि your account has been suspended, आपका अकाउंट सस्पेंड हो चुका है। तो मैं आज आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा, बहुत ही ईजिली तरीका बताऊंगा कि आप किस इस मदद से आप किसकी मदद से आप Olx account unbanned कर सकते हैं, जो मैं आज आपको ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो फ्रेंड्स आ गए मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Olx account को अनबैन कैसे कर सकते हैं। जैसे कि देखिए मैंने अपना अकाउंट अनबैन कर चुका हूँ। यहाँ पर देखिए मैं अपना OLX open करूँगा तो यहाँ पर देखिए मेरा अकाउंट अनबैन हो चुका है। जैसे मैंने ट्रिक यूज़ किया था उस उसी वही ट्रिक को मैं आज आपको बताऊँगा। उस ट्रिक को आप यूज़ करके अपना अकाउंट अनबैन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मेरा अकाउंट अनबैंड है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे अपना अकाउंट अनबैन कर सकते हैं। तो जब भी आप अपना Olx open करते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देता है, ठीक है। Your account has been suspended, आपका अकाउंट सस्पेंड हो चुका है Olx account, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसी में का स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। ये देखिए जैसे मैंने अपना स्क्रीनशॉट ले लिया। अब आपको एक चीज़ याद रखनी पड़ेगी, जब भी आप अपना Olx account create करते हैं उसमें एक ईमेल आईडी आता है, जो आपको ईमेल आईडी डालना पड़ता है। ईमेल आईडी डलता है, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैं अपना Olx open करूँगा। जब भी मैं अपना Olx account create कर रहा हूँ, ये देखिए अकाउंट में गया, उसके बाद यहाँ पर गया मैं अपने प्रोफाइल पर, ठीक है, एडिट प्रोफाइल में गया तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, मैं दिखा देता हूँ, देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए मेरी ईमेल आईडी एक ठो डली है, ठीक है। यही आपको यही ईमेल आईडी उधर जीमेल पे भी खोलना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये ईमेल आईडी आपको याद रखना है कि किस ईमेल आईडी से आप अपना Olx account create किए थे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, सिंपली बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, जीमेल में चले जाना है, उसी ईमेल आईडी को क्रिएट करना है जिसमें आपकी OLX में वेरीफाई है, ठीक है। तो उसको खोलने के बाद यहाँ पर देखिए नीचे कंपोज का ऑप्शन आ रहा, जिस पे आपको चले जाना है। जैसे ही आप इस पे चले जाएंगे तो आपकी ईमेल आईडी ऊपर आ जाएगी, ठीक है, आ, आ जाएगी। तो आप टू पे आपको क्या डालना है, यहाँ पर आपको डालना है support at the rate O L X dot in. देखिए यहाँ पर डाला है ना support at the rate O L X dot in, इस पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पास आ जाएगा, ठीक है, support at the rate O L X dot in. ये डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सब्जेक्ट में लिखना है please unbanned my O L X account, ये आपको लिखना है, please unbanned my O L X account, ठीक है।
तो यहाँ पर आपको लिखने के बाद, इतना करने के बाद आपको कंपोज में क्या करना है, ये देखिए कंपोज में आपको वो स्क्रीनशॉट यहाँ पर फिल कर देना है जो आपने स्क्रीनशॉट Olx account के लिया था, ठीक है। तो क्या करूँगा, वो देखिए ऊपर एक तो पिन का ऑप्शन आ रहा है, ये देखिए अटैच फाइल आ रहा है ना, तो ये आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पास अटैच फाइल में आपको चले जाना है। अटैच फाइल में जाने के बाद यहाँ पास आपको वही स्क्रीनशॉट ले लेना है, यहाँ पर से आपको फिल कर देना है, ठीक है। यहाँ इतना होने के बाद यहाँ पर देखिए ऊपर सेंड का ऑप्शन आ रहा, तो आपको इसको सेंड कर देना है। मेरा तो अनबैन हो चुका है, तो मैं तब भी आपको कंफर्म करवाने के लिए यहाँ पर मैं सेंड कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सेंड कर दिया अपना, अब ईमेल सेंड कर दिया। अब Olx की तरफ से एक मेल आएगी जो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पर रिफ़्रेश कर रहा हूँ तो मेरा जो मेल रहेगा वो उन लोग रिसीव कर लेंगे। दिखा दिखा दे रहा हूँ मैं आपको, मैं रिफ़्रेश कर जा रहा हूँ, अभी मेल नहीं आ रही है, थोड़ी देर के बाद आपको एक तो मेल यहाँ पर दिख जाएगी। ये देखिए आ गई एक mail, OLX India thank thanks you for contacting OLX। यहाँ पर आपकी मेल कनेक्ट उन लोग कर लिए, मतलब रिसीव आपकी मेल कर लिए, रिक्वेस्ट सुन लिए। अब 24 से 48 घंटे बाद आपकी जो Olx account जो सस्पेंड है उसको अनबैन कर दिया जाएगा। 24 से 48 घंटे बाद एक मेल आएगी आपके पास, ठीक है। मेल अगर उसमें भी ना होगा तो उसके बाद आपको 48 घंटे बाद एक मेल आएगी, उसमें आपका अकाउंट बताया जाएगा कि आपका अकाउंट अनबैन हो चुका है। तो ऐसे आप अपने अकाउंट को अनबैन कर सकते हैं, Olx account को, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया बहुत ही ईजिली तरीके से।
तो ऐसे आप अपने Olx account को अनबैन कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया है। तो नीचे कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो कैसे लगी, वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन है उसको प्रेस कर लीजिएगा, उसको ऑल पे कर दीजिएगा। उससे क्या होगा, मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और आप ऐसे ही अपना प्यार दिखाते रहिएगा। तो आज की इस वीडियो में आपको इतना ही बताने वाला था। अब आपसे मिलते हैं कुछ अलग वीडियो के साथ।